इतावा में गाज़ाबाद इंस्पेक्टर क्राइम ब्रांच की अक्चिदेन्ट की दोरान मौत इतावा आगरा लकनव एक्स्प्रिस वे पर इसड़ा खाट से में मारे गए सहारनफुर के इंस्पेक्टर क्राइम रांच समर्जीट सिंग एवं उनके ससूर का शब पोस्ट माटम हाउस लाया गया हाच से वप गाड़ी चला रहा है उनके छोटे बेटे ने दुरघटना की पूरी जानकारी दुख दरसल इटावा सैफाई में आगरा लखनाव एक्सप्रेस वे पर सड़क हाच से में मारे गए समर्जीट सिंग शुकरवार की सुबा अपने वेटे ससूर और एक दोस्त के साथ गोरगपूर अपने पैत्रिक गाउं बढ़हल जा रहे थे समर्जीट सिंग मूल रुट से गोराफूर के बढ़हल गाउं के निवासी हैं उनका पूरा परिवार बनारस में रहता है समर्जीट सिंग अपने बीवी बच्चों के साथ नोईडा में रह रहे थे शुक्रवार की सुबा आगरा लखनाओ एक्स्प्रिस वे पर सैफई के पास किसी वहन को बचाते हुए उनकी कार हाछसे का शिकार हुगई जसमे समर्जीट सिंग का बेटा कार ड्राइब कर रहा था हाछसे में समर्जीट सिंग की मौकी पर ही मोथ हो गय साथ में उनके बुज़रुग ससुर ने भी हाच्छी वपनी जान गवा दी इंस्पेक्टर समाजूरीट सिंग गौतम बुद्नगर के सूरच पुर्दन को और कास्वा समेथ कई थानों में बता और SHO तैनाथ रहते थे लगना एक्सपेस्वेय पर साड़े नौफ बजे की करीब आते हुए एक्सपेस्वेय की रोड तो के पुराने उचके तो थोरी धस गई है तो हमारी स्टेरिंग एक और से थोरी राइट साइड में गया तो उसको रोगने के लिए मैंने भ्रेक लगाया लेकिन तब तक पाप अपर ने खीच दिया और स्टेरिंग दूसरी बड़ा तो इसवेश से गाड़ी का पुरा पईया घूम गया गाड़ी डिस्बैलेंस हो गई और डिस्बैलेंस होके गीच और डिवादें में जाके लड़ी उसके जब नोगो लोगो को बुलाए गया हेल्प किया गया तो प अब अचानक कुछ गाड़ी डिस्बैलेंस हुई है क्योंकि वनवे था उनके जो बेटे थे उनसे ही बात हुई थी इसी तरह से डिस्बैलेंस होके वह गाड़ी एक तरफ पल्टी है जिसमें जिस तरफ इंस्पेक्टर साथ थे इनके ससुर पीछे वाली सीट पे थी उस सम लेकिन जैसी होस्पीटल लाया गया था संभव के इंटर्नल इंजिरी रही होगी तो इंस्पेक्टर समझ जीस सीट और उनके जो फालेंस हो थे दोनों की डैथ हो गई है बाकी और जो परिजन थे इनके दो बेटे थे और साले थे एक बच्चा भी था उनके भी छोटे है और अब अबना अबने वापे जाने